हेलो दोस्तों, अगर आप भी कक्षा ग्यारह के छात्र हो तो लेकर म्यूजिक यानी संगीत का बिल्कुल रियल प्रश्न पत्र, ठीक है। यह पेपर आपका पचास नंबर का रहने वाला है, विषय को तीन सौ अठारह रहने वाला है, आर्ट्स वालों के लिए संगीत यानी म्यूजिक का पेपर होने वाला है, ठीक है। समय मिलने वाला है एक घंटा तीस मिनट का। कक्षा ग्यारह मासिक अक्टूबर 2024 का बिल्कुल रियल पेपर होने वाला है। चलिए बिना बिना देरी के पेपर को स्टार्ट करता है। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक कर दिए, अपने दोस्तों के पास भी शेयर करें ताकि उनका भी हेल्प हो जाए। चलिए बिना देरी के पेपर को स्टार्ट करते हैं। देखिए जो एक नंबर क्वेश्चन है आपका यहाँ से स्टार्ट है। दिया ताल में निशब्द क्रिया कौन सी है? सम है, ताली है, खाली है, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ताली हो जाएगा, यानी कि पहला का क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे है, क्रमिक पुस्तक मालिका के लेखक कौन है? तो कौन है ना, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा ना, अहोबल हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा ना, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, डॉक्टर एन राजम कौन सा वाद्य बजाते हैं या बजाती है? सरोद, ठीक है, सितार, संतूर, वाल वायलिन। तो क्या हो जाएगा? वायलिन हो जाएगा, ठीक है, यानी कि ये हारमोनियम टाइप होता है, यहीं बजाते हैं। ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये तीन नंबर क्वेश्चन है, डॉक्टर एन राजन में कौन से वाद्य बजाती है? तो क्या हो जाएगा? वायलिन, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा ना, तीसरा का डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, राग देश की वादी समवादी क्या है? ठीक है, क्या है? तो गिन और रे प है, म ध है, नी प है, तो क्या हो जाएगा? रे आ प हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा ना, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे है, चार ताल में कितने विभाग हैं? चार, पाँच, छः, सात, कितने हैं? तो चार ताल यानी कि चार हो जाएंगे ना, ऑप्शन क्या हो जाएगा ना, पाँच का ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे राग केदार का शॉर्ट क्या है? कल्याण है, कॉफ़ी है, खमाज है, भैरवी है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? काफ़ी हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा ना, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे है, ताल तिलवाड़ा में कितनी मात्राएं होती है? दस, बारह, चौदह, सोलह, कितनी होती है? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बारह, यानी कि सात का क्या हो जाएगा ना, ऑप्शन बी ना आपका राइट आंसर हो जाएगा। तीस में तीस क्वेश्चन कराएंगे आपका, ठीक है, तो अंतिम तक बिल्कुल बने रहिएगा, ठीक है, बिल्कुल अंतिम तक वीडियो में बने रहिएगा।
आगे हिंदुस्तानी संगीत में कितने साठ हैं, ठीक है, ठाठ है, ठाठ है, ठीक है, आठ दस बारह छः, तो कितने हैं ना, तो आठ हैं, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा ना, ए नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर तीव्र म का प्रयोग किस राग में होता है? यमन में, काफी में, बिहाग में, ठीक है, भोपाली में, तो किसमें, तो काफी में, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा ना, बी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे है रूपक ताल में कितनी मात्राएं होती है? सात, छः, पाँच, पाँच या चार, तो कितनी होती है ना, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा ना, छः होती है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा दस का बी आपका राइट आंसर ना हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे राग बिलावल का गायन समय क्या है? तो क्या है, तो प्रातः काल है, यानी कि ग्यारह का क्या हो जाएगा ना, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है, किसी भी ताल की पहली मात्रा कहलाती है, खाली, ताली, सम, विभाग, तो क्या कहलाती है, तो सम कहलाती है, यानी कि बारह का क्या हो जाएगा ना, सी नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे है आपका तबले में चमड़े से मढ़ा हुआ भाग क्या कहलाता है? तो क्या कहलाता है ना, तो मैदान कहलाता है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा ना, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे है राग भैरव का गायन समय क्या है? तो दिन का दूसरा पहर, क्या हो जाएगा, दिन का दूसरा पहर, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा ना, बी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे औडव संपूर्ण जाति किसी राग के आरोह में कितने स्वर हैं? तो छः हैं, क्या हो जाएगा, छः, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा ना, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे राग भोपाली किस जाति की राग है? तो पांडव की, किसकी है, तो पांडव की, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, सोलह का बी हो जाएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आगे राग काफी भी गायन का समय क्या है? तो क्या है, तो दोपहर है, दोपहर, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा ना, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे गीत के दूसरे भाग को क्या कहते हैं? तो अंतरा कहते हैं, क्या कहते हैं, अंतरा, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे दरार ताल की ताली किस मात्रा पर है? एक पर, दो पर, तीन पर, छः पर, तो किस पर, तो दो पर, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, उन्नीस का बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है, देखिए पं सियाराम तिवारी किस शैली के गायक थे? तो ध्रुपद के, किसके हैं, तो ध्रुपद के, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा ना, बीस का बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। झपताल की दूसरी ताली किस मात्रा पर है? एक पर, तीन पर, सात पर या दस पर? तो देखिए कोई भी मात्रा होती है दूसरी पर, तो वो किस पर होती है, तो पहली पर होती है, यानी कि आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा ना, इक्कीस का ए आपका हो जाएगा।
आगे किस राग में दोनों माध्यम लगते हैं? यमन में, देश में, विगाह में, कॉफ़ी में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा ना, देश में, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे भैरवी राग में कितने स्वर प्रयुक्त होते हैं? पाँच, छः, सात या चार। तो कितने होते हैं ना, तो छः होते हैं, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा ना, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन आपका यहाँ पर है, अभिनव राजी मंजरी पुस्तक के लेखक कौन है? पंडित परवर्तन धन, ठीक है, पंडित द्वारका नाथ ठाकुर, पंडित भातखंडे, ठीक है, पंडित रामश्रय झा। तो क्या हो जाएगा, पंडित रामाश्रय झा, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे, किस राग के आरोह में ऋषभ और धैवत वर्जित हैं? भैरव, भीम पलासी, यमन देश। तो क्या हो जाएगा, भीम पलासी, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे है, धमार ताल में खाली किस मात्रा पर है? तो आठ पर, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे नीम में से पाखड़ वज वादक कौन है? तो रवि, पंडित रविशंकर, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे किस ताल में दो विभाग हैं? तो तीन ताल में, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे सबसे तीव्र लय किसकी है? तो स्वर विस्तार की। किसकी है? तो स्वर विस्तार की, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा बी हो जाएगा। देखिए चलिए तीस नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। किस रा, राग में ऋषभ, गंधार, धैत्व और निषाद के कोमल हैं? तो भैरवी, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा ए हो जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ तक तीस में तीस क्वेश्चन आपका करा दिए, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दिए, अपने दोस्तों के पास भी शेयर करिए ताकि उनका भी हेल्प हो जाए, ठीक है। आशा करता हूँ आप चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में।